ट्रेडिंग सीखते हैं एक बार फिर से आप सभी का हमारे चैनल TraderDeepa में बहुत बहुत स्वागत है। और आप सभी को पता है कि हम जो स्ट्रैटेजी चेक कर रहे हैं वो स्ट्रैटेजी है power of stock की स्ट्रैटेजी, जिसका नाम है 5 EMA, जिसकी वीडियो आप सभी ने देखी होगी। अगर आप ट्रेडिंग कर रहे होंगे या ट्रेडिंग सीख रहे होंगे तो आप सभी को पता होगा 5 EMA के बारे में, ठीक है। बहुत ही सिंपल स्ट्रैटेजी है, बहुत ही बेसिक स्ट्रैटेजी है और इसे सीखने में बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, ठीक है। ये चीज़ें सी आपने वीडियो तो देखी होगी, बट आपने इसे कितना चेक किया है, बैक टेस्ट किया है या एक्चुअल में इसे ट्रेड किया है, प्रॉफिट बनाया है या लॉस किया है, कमेंट करके जरूर बताइएगा। अब यहाँ पे हम इस स्ट्रैटेजी को अभी तक एक्चुअल में से ट्रेड नहीं कर रहे हैं। इसे हम कब ट्रेड करने वाले हैं? आफ्टर ट्वेंटी डेज के बाद। ट्वेंटी डेज हम इसे चेक करने वाले हैं और आज है ट्वेंटी डेज कंप्लीट हो जाएगा। इस स्ट्रैटेजी को चेक करते हुए आज हमें ट्वेंटी डेज कंप्लीट हो जाएंगे और फिर फाइनली एक वीडियो आएगी जो कि कल आपको मिलेगी वीडियो कि बीस दिन के बाद हमें ये स्ट्रैटेजी से प्रॉफिट हुआ है या लॉस हुआ है। अगर ये स्ट्रैटेजी से हम प्रॉफिटेबल रहेंगे, इस स्ट्रैटेजी से हमारा प्रॉफिट बना होगा, तो फिर हम इसे एक लॉट से एक्चुअल में इसे ट्रेड में करूंगी और जो भी इसकी वीडियो आएगी, मतलब जो भी मुझे डेली का लॉस होगा या फिर प्रॉफिट होगा, उसकी वीडियो आपको इस चैनल पे मिल जाएगी, ठीक है। तो अब यहाँ पे हम बात करेंगे छब्बीस अगस्त की और लास्ट उन्नीस दिन की वीडियो ऑलरेडी मैंने चैनल पे डाली है, तो जाके चेक कर सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे ट्वेंटी डेज यानी लास्ट है आज इस स्ट्रैटेजी को चेक करते हुए। तो यहाँ पे देखते हैं कि यहाँ पे हमें आज तीन ट्रेड मिले हैं या नहीं मिले हैं, मिले भी हैं तो प्रॉफिट हुआ है या लॉस हुआ है। लास्ट दो दिन की बात की जाए तो दो दिन मार्केट साइडवेज था, ठीक है, फिर भी वहाँ पे हमें तीन ट्रेड मिले हैं। अब वहाँ पे प्रॉफिट हुआ है लॉस हुआ, जाके आप वीडियो चेक कर सकते हैं। अब यहाँ पे आज की मार्केट में भी देखेंगे, मॉर्निंग में एक ट्रेंड मिला था ऊपर के साइड में, उसके बाद आप देखोगे पूरा टाइम मार्केट साइडवेज हो गया था, ठीक है। साइडवेज जब भी मार्केट रहती है कोई भी स्ट्रैटेजी बेस्ट वर्क यहाँ पे नहीं करती है। फिर भी हम स्ट्रैटेजी को चेक करेंगे और यहाँ पे देखेंगे कि हमारा ट्रेड बना है, बना है तो हमारा प्रॉफिट हुआ है या लॉस हुआ है। तो अगर बात करेंगे जो फर्स्ट ट्रेड बनी है हमारी यहाँ पे, आ, तो यहाँ पे आप देखोगे फर्स्ट ट्रेड हमारा इस कैंडल पे बना है, ठीक है। कहाँ पे बना है? इस कैंडल पे। इस कैंडल को देखेंगे मूविंग एवरेज को टच नहीं किया, बाकी कैंडल ने भी देखोगे मूविंग एवरेज को टच नहीं किया है, ठीक है। बट किसी कैंडल ने इसका लो, जैसे इस कैंडल ने मूविंग एवरेज को टच नहीं किया बट इसका लो ब्रेक नहीं हुआ। फिर इस कैंडल को देखेंगे इसका भी लो ब्रेक नहीं हुआ। फिर इस कैंडल को देखेंगे इसका लो नेक्स्ट कैंडल ने ब्रेक किया है, किया है, भले ही थोड़े ब्रेक किया है बट ब्रेक हुआ है यहाँ पे। बट एक चीज़ और ध्यान देनी है, आप सिर्फ आंख बंद करके आ, सिंपल इस स्ट्रैटेजी को ऐसे ही फॉलो नहीं करना कि जहाँ भी फाइव मूविंग एवरेज से ट्रेड बन रहा है वहाँ पे हमें ट्रेड ले लेना है। बाकी चीज़ें भी हमें ध्यान देनी है, ठीक है। जैसे आप यहाँ पे देख सकते हो मॉर्निंग में जितनी भी कैंडल यहाँ पे दिख रही है, यहाँ पे first candle, second candle, third candle, fourth candle, सारी की सारी कैंडल आप देखोगे बुलिश कैंडल है, ठीक है। जो हमारी अलर्ट कैंडल बनी है ये भी देखोगे हैमर टाइप की बुलिश टाइप की कैंडल बनी है, ठीक है। तो यहाँ पे हमें थोड़ा वेट करना है कि यहाँ पे जब मार्केट कंटिन्यू ऊपर जा रहा है, ठीक है, और यहाँ पे जो अलर्ट कैंडल भी बनी है वो भी बुलिश कैंडल बनी है, बेरिश कैंडल नहीं बनी है, और उसका जैसे ही थोड़ा सा लो ब्रेक करता है तो हमें थोड़ा वेट करना चाहिए, डायरेक्ट ट्रेड में नहीं जंप करना है, ठीक है। तो ये चीज़ें कब आएंगी आपको, जब आप ट्रेड करते जाओगे, एक्सपीरियंस आपको होता जाएगा, प्रैक्टिस करते जाओगे तो चीज़ें ये समझ में आएगी, जो चीज़ मैं भी अभी सीख रही हूँ, ठीक है। मैं अभी यहाँ पे नहीं बोल रही हूँ कि मैं बहुत एक्सपर्ट हो गई हूँ, मार्केट का मुझे सारा नॉलेज है, बिल्कुल भी नहीं है। जैसे आप सब सीख रहे हो वैसे मैं भी यहाँ पे सीख रही हूँ। तो यहाँ पे ये चीज़ें मुझे भी पता चली कि जब मार्केट कंटिन्यू ऊपर साइड जा रही है, अलर्ट कैंडल भी बुलिश कैंडल बन रही है, तो यहाँ पे हमें ट्रेड नहीं लेना है। हम चेक करेंगे, फिर भी हम चेक करेंगे कि इस स्ट्रैटेजी से हमें तीन ट्रेड मिले हैं या नहीं मिले हैं। तो यहाँ पे देखेंगे, अगर इस स्ट्रैटेजी की बात करें, क्योंकि पावर स्टॉक ने बताया था कि कैंडल का कलर कोई भी हो, बुलिश हो या बेरिश हो, मूविंग एवरेज को टच नहीं करनी चाहिए। और इस स्ट्रैटेजी से होता क्या है, मल्टीपल एसएल हिट होने के चांस ज़्यादा रहते हैं, बट टारगेट जो मिलते हैं बहुत अच्छे टारगेट मिलते हैं। तो यहाँ पे देखेंगे फर्स्ट ट्रेड हमारा यहीं पे बन गया था, ठीक है। अब यहाँ पे आपको ट्रेड लेना है या नहीं लेना है वो आपके ऊपर डिपेंड करता है, ठीक है। वो चीज़ें आप सोच समझ के ले सकते हो। अब यहाँ पे देखेंगे ये हमारी अलर्ट कैंडल है, नेक्स्ट कैंडल ने जैसी लो ब्रेक किया यहाँ पे एंट्री लेना है। अब देखेंगे हमारा जो फर्स्ट ट्रेड में एसएल था वो कितने पॉइंट का है, और एसएल तो हंड्रेड परसेंट आप देख सकते हो इंडेक्स में फटाफट हिट हो गया है, नेक्स्ट कैंडल में हिट हो गया, बट हम इसे प्रीमियम में चेक करेंगे और यहाँ पे प्रीमियम देखेंगे fifty one thousand two hundred के आसपास था। तो यहाँ पे हम fifty one thousand two hundred का पुट देख लेते हैं और यहाँ पे देखते हैं कितने पॉइंट का हमारा यहाँ पे जो एसएल बना था वो हिट हुआ है। तो यहाँ पे अलर्ट कैंडल देखेंगे नाइन थर्टी फाइव की है, नाइन फोर्टी हमारी एंट्री कैंडल है, ठीक है। तो हम चलते हैं फिफ्टी वन थाउजेंड की पुट पे आगे हम fifty one thousand two hundred की पुट में, और यहाँ पे आप देखोगे नाइन थर्टी फाइव की कैंडल कौन सी है, ये वाली कैंडल है अलर्ट कैंडल, ये एंट्री कैंडल। आप देख सकते हो एंट्री कैंडल ने अलर्ट कैंडल का हाई ब्रेक नहीं किया प्रीमियम में, ठीक है। वहाँ पे इंडेक्स में थोड़ा सा ब्रेक हुआ है, बट यहाँ पे प्रीमियम में देखोगे ये ब्रेक नहीं हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पे फिर भी हम चेक कर लेते हैं ऐसे जो हमारा बना है कितने पॉइंट का है। तो आप देखोगे अलर्ट कैंडल का हाई कितना है, टू फोर्टी फाइव के आसपास है, लो देखेंगे टू ट्वेंटी वन के आसपास है, यानी लगभग लगभग अगर बात करें तो हमारा जो एसएल है वो पच्चीस पॉइंट का बना है और पच्चीस पॉइंट का एसएल हमारा नेक्स्ट कैंडल में ही हिट हो गया। आप चलते हैं वापस से बैंक निफ्टी के चार्ट में और देखते हैं सेकंड ट्रेड हमारा कहाँ पे बना था। यहाँ पे आगे हम फिर से बैंक निफ्टी के चार्ट में और यहाँ पे हमने फर्स्ट ट्रेड में माइनस ट्वेंटी फाइव का लॉस किया, ठीक है। अब देखते हैं सेकंड ट्रेड कहाँ पे बना है। सेकंड ट्रेड की बात करें तो हमारा इस वाली कैंडल पे बना है, ठीक है। यहाँ पे देखेंगे ये कैंडल ने मूविंग एवरेज को टच नहीं किया, नेक्स्ट कैंडल ने इसका लो ब्रेक किया है, तो यहाँ पे एक एंट्री हमारी बनती है, ठीक है। अब देखते हैं कि यहाँ पे हमारा जो एसएल है वो हिट हुआ या टारगेट अचीव हुआ, क्योंकि इंडेक्स में देखोगे आप जो हमारी एंट्री कैंडल है उसी में हमारा जो एसएल है वो हिट हो गया, ठीक है। अब देखते हैं प्रीमियम में एसएल हिट हुआ है ये नहीं हुआ। इस समय पे आप देखोगे बैंक निफ्टी fifty one thousand three hundred के आसपास था, तो हम fifty one thousand three hundred की पुट चेक करेंगे। टाइम देख लेते हैं अलर्ट कैंडल का टाइम क्या है, तो यहाँ पे अलर्ट कैंडल दस बजकर दस मिनट की है और दस पंद्रह की हमारी एंट्री कैंडल है। तो हम चलते हैं fifty one thousand three hundred की पुट पे। आगे हम fifty one thousand three hundred की पुट में, और जो हमारी अलर्ट कैंडल बनी थी आप देखोगे तो ये वाली कैंडल है, ठीक है। इसको हम मार्किंग कर लेते हैं, ये हमारी अलर्ट कैंडल है और ये हमारी एंट्री कैंडल है। आप यहाँ पे एक चीज़ नोटिस कर रहे होंगे, जब भी अगर ट्रेड बनता है सपोज फाइव एम ए से, आप देखोगे प्रीमियम में यहाँ पे आपने देखा फ़र्स्ट ट्रेड में हमारा यहाँ पे देखोगे ट्रेड नहीं बन रहा था, तो यहाँ पे देखेंगे तो जो अलर्ट कैंडल का हाई था उसको यहाँ पे नेक्स्ट कैंडल ने ब्रेक नहीं किया, ठीक है, बट वहाँ पे इंडेक्स में देखोगे ब्रेक हुआ था, ठीक है। अब सेकंड ट्रेड में देखोगे सेम चीज हुई है, यहाँ पे ट्रेड तो बना है इंडेक्स में, ठीक है, बट उसका हाई देखोगे नेक्स्ट कैंडल ने ब्रेक कर दिया, यानी वहाँ पे इंडेक्स में एसएल हिट हो रहा है, बट यहाँ पे प्रीमियम में देखोगे छोटा सा एसएल बना है और एंट्री कैंडल ने इसका लो ब्रेक नहीं किया, यहाँ पे एसएल हमारा हिट नहीं हुआ। आप देखोगे एसएल बहुत छोटा सा बना है, तो यहाँ पे अगर हम अलर्ट कैंडल का हाई देखेंगे प्रीमियम में तो 236 के आसपास इसका हाई है और इसका लो देखेंगे कितने पॉइंट का है, 216 के आसपास, यानी मुश्किल से 20 पॉइंट का हमारे यहाँ पे एसएल बना है और एंट्री कैंडल में हमारा जो 20 पॉइंट का एसएल ये बना है वो हिट नहीं हुआ। उस हिसाब से अगर हम टारगेट कितना चाहिए, 60 पॉइंट का टारगेट चाहिए वन एस टू थ्री के हिसाब से। तो अब देखते हैं हमारे यहाँ पे टारगेट अचीव हुआ या एसएल हिट हुआ। तो हमारी एंट्री सपोज 236 पे हो रही है, ठीक है, तो यहाँ पे जो हमारा टारगेट निकल के आएगा वो कितना निकल के आएगा, टारगेट हमें कितना पॉइंट का लेके चलना है, 60 पॉइंट का। 60 पॉइंट बोले तो यहाँ पे हमारा टारगेट कितना आ गया, 296 का, 296 297 का पकड़ लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आप देखोगे प्रीमियम ने कितने का हाई मारा यहाँ पे 314 का, यानी जो हमारा 60 पॉइंट का टारगेट था इस वाले ट्रेड में, सेकंड ट्रेड में हमारा टारगेट जो था वो अचीव हो गया, ठीक है। आप चलते हैं बैंक निफ्टी के चार्ट में और देखते हैं हमारा थर्ड ट्रेड कहाँ पे बना था। आगे हम फिर से बैंक निफ्टी के चार्ट में, और आपने यहाँ पे देखा सेकेंड ट्रेड में हमारा जो साठ पॉइंट का टारगेट था वो यहाँ पे अचीव हो गया, ठीक है। यहाँ पे हमारा साठ पॉइंट का टारगेट अचीव हो गया। आप देखते हैं हमारा थर्ड ट्रेड बना है था बैंक निफ्टी में या नहीं बना था। तो अगर आप चार्ट को थोड़ा सा बड़ा करेंगे तो यहाँ पे आपको समझ में आएगा कि हमारा थर्ड ट्रेड कहाँ पे बना था। तो यहाँ पे जितनी भी कैंडल बन रही है यहाँ पे सारी की सारी ने मूविंग एवरेज को टच किया है, यहाँ भी टच हुआ है, यहाँ भी टच हुआ है। यहाँ पे अगर आप देखोगे ना इस वाली कैंडल को, यहाँ पे इस वाली कैंडल को, इस कैंडल ने मूविंग एवरेज को टच नहीं किया, नेक्स्ट कैंडल ने इसका लो ब्रेक किया है, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा बन जाता है थर्ड ट्रेड। और इस समय पे देखोगे बैंक निफ्टी कहाँ पे था, 51,225 के आसपास। तो यहाँ पे हम 51,200 का पुट देख लेते हैं और यहाँ पे अलर्ट कैंडल का टाइम नोट कर लेते हैं। तो अलर्ट कैंडल हमारी कितने बजे की है, एक बजे की है और एक बजकर पाँच मिनट की हमारी एंट्री कैंडल है। तो हम चलते हैं 51,200 की पुट में।
यहाँ पे आगे हम बैंक fifty one thousand two hundred की पुट में, और जो हमारी एक बजे की कैंडल थी वो देखोगे कौन सी है, ये एक बजे की कैंडल है और ये हमारी एक बजकर पाँच मिनट की कैंडल है, ठीक है। तो ये एक बजे वाली कैंडल हमारी क्या है, अलर्ट कैंडल है और एक बजे की हमारी एंट्री कैंडल है, ठीक है। तो यहाँ पे अगर बात करें अलर्ट कैंडल कितने पॉइंट की बनी है तो इसका हाई देखेंगे 195, 196 के आसपास है, इसका लो देखेंगे कितने पॉइंट का है, 189 के आसपास है, ठीक है। तो यहाँ पे देखेंगे ये हमारी 17 पॉइंट के आसपास की कैंडल है, ठीक है। तो यहाँ पर जो हमारा एसएल बना है वो कितने पॉइंट का एसएल बना है, 17 पॉइंट का हमारा एसएल बना है, ठीक है। तो हम टारगेट कितना लेके चलेंगे यहाँ पे, तो यहाँ पे हमारा जो टारगेट निकल के आएगा 50 से इक्यावन पॉइंट का हमारा टारगेट निकल के आएगा। हम बात करें 51 पॉइंट का अगर हमारा टारगेट है तो यहाँ पे हमारा देखते हैं टारगेट अचीव हुआ या नहीं हुआ। अगर हमने सपोज 195 पे एंट्री कर ली, ठीक है, 195 पे एंट्री की, आप देखोगे यहाँ पे इस प्रीमियम ने कितने का हाई मारा है, यहाँ पे 243 के आसपास तक का हाई मारा, ठीक है। तो यहाँ पे देखेंगे हमें कितने का टारगेट मिला, 243, यानी 43 पॉइंट उधर और 5 पॉइंट इधर, 48 पॉइंट के आसपास यहाँ पे टारगेट अचीव हुआ है, ठीक है। बट यहाँ पे हमारा टारगेट कितना था, 51 पॉइंट का, ठीक है, 51 पॉइंट के आसपास का हमारे यहाँ पे टारगेट था। तो यहाँ पे देखेंगे 2-3 पॉइंट से यहाँ पे हमारा जो टारगेट है वो रह गया, ठीक है। लेकिन कभी भी जब भी ऐसी साइडवेज मार्केट हो ना, तो आपको 1-2 पॉइंट 3 पॉइंट नहीं मिल रहा है तो वो आप ट्रेड बुक कर लो। आप 51 पॉइंट का भी वेट मत करो, वन एस टू टू का भी टारगेट मिल रहा है साइडवेज मार्केट में, वन एस टू वन का भी मिल रहा है तो बहुत है, ठीक है। ये सब चीजें आप मार्केट वॉच करो, देखो, चीजों को समझो, क्योंकि साइडवेज मार्केट में आपको ये स्ट्रैटेजी कम से कम वन एस टू वन का भी टारगेट दे रही है ना तो बहुत अच्छा वर्क कर रही है, ठीक है। वन एस टू थ्री का target, one S two four five का टारगेट कम मिलेगा, जब मार्केट ट्रेंडिंग होगा, मार्केट में अच्छी मूवमेंट आएगी तब हमें जाके मिलेगा। साइडवेज मार्केट में ऐसी खास मूवमेंट देखने को नहीं मिलती है। तो यहाँ पे लगभग लगभग देखेंगे अगर हम स्ट्रैटेजी से स्ट्रैटेजी की बात करें तो यहाँ पे वन एस टू थ्री का टारगेट नहीं अचीव हुआ, 3 पॉइंट से हमारा यहाँ पे टारगेट रह गया, ठीक है। तो यहाँ पे देखेंगे तो हमारा जो कितने पॉइंट का एसएल बना था, 17 पॉइंट के आसपास का एसएल था, वो हिट हो गया। अब चलते हैं बैंक निफ्टी के चार्ट पर, देखते हैं फाइनली हमने कितने लॉस या प्रॉफिट में दिन क्लोज किया। यहाँ पे आ गए हम बैंक निफ्टी के चार्ट में और देखा हमने थर्ड ट्रेड में हमने माइनस सत्रह पॉइंट का लॉस किया, ठीक है। तो यहाँ पे अगर हम बात करें टोटल 3 ट्रेड लिए, ठीक है। फर्स्ट ट्रेड में देखेंगे हमने माइनस ट्वेंटी फाइव का लॉस किया, ठीक है, और दूसरे ट्रेड में हमने प्लस सिक्सटी का प्रॉफिट बनाया, तीसरे ट्रेड में हमने 17 पॉइंट का लॉस किया। तो अगर ऑल ओवर हम लॉस की बात करेंगे तो 25 और 17 कितना हो गया, यहाँ पे हमने 42 पॉइंट का लॉस किया, ठीक है, और एक ट्रेड में हमने 60 पॉइंट का प्रॉफिट बनाया, ठीक है। तो यहाँ पे हम देखेंगे फाइनली हम 18 पॉइंट के प्रॉफिट में क्लोज हुए हैं, ठीक है, आज की डेट में। जबकि आप देखोगे मार्केट मॉर्निंग में एक ट्रेंडिंग था, उसके बाद आप देखोगे साइडवेज ही था और लास्ट में एक थोड़ी सी डाउन साइड मूवमेंट देखने को मिली है, ठीक है। लगभग लगभग इंडेक्स का देखेंगे 100-150 पॉइंट की यहाँ पे देखने को मूवमेंट मिली है, ठीक है। बट स्लोली स्लोली मूवमेंट हुई है। अगर यही मूवमेंट फास्ट आती, यानी कि 5-10 मिनट में ये 100-150 पॉइंट की मूवमेंट आ जाती, तो इंडेक्स में ये जो हमारा लॉस हुआ है 17 पॉइंट का, यहाँ पे हमारा टारगेट आराम से अचीव हो जाता अगर यहाँ पे फास्ट मूवमेंट आती, ठीक है। आई होप ये छोटी सी वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी होगी तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, चैनल पर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब करना। और आपको फाइनल वीडियो मिल जाएगी कल की डेट में कि यहाँ पे हमने टोटल 20 डेज चेक कर लिया है स्ट्रेटजी को। 20 डेज का जो भी प्रॉफिट लॉस हुआ होगा उसकी वीडियो आपको कल मिल जाएगी। आई होप ये छोटी सी वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी होगी तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, चैनल पे नया है तो चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।